आज मैं आपको Punjab Kings और Delhi Capitals के बीच खेले गए दूसरे मुकाबले की कहानी सुनाऊंगा। यह मैच IPL 2024 का हिस्सा था। Punjab Kings ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। उनके गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए Delhi Capitals को 20 ओवरों में सात विकेट पर एक सौ पैंसठ रनों तक ही सीमित रखा। अर्शदीप सिंह ने चार ओवर में 27 रन देकर तीन विकेट लिए। लक्ष्य का पीछा करते हुए Punjab की शुरुआत अच्छी नहीं रही और वे पांच विकेट पर बेहतर रन पर आ गए थे। लेकिन इसके बाद लियम लिविंगस्टोन और सैम बिलिंग्स ने एक शानदार साझेदारी की। लिविंगस्टोन ने 48 गेंदों में बहत्तर रन की तूफानी पारी खेली, जबकि बिलिंग्स ने सैंतीस गेंदों में नाबाद चौवन रन बनाए। इन दोनों की जोरदार बल्लेबाजी से Punjab ने 18.5 ओवर में सात विकेट पर एक सौ उनहत्तर रन बनाकर मैच अपने नाम कर लिया। लियम लिविंगस्टोन को उनकी शानदार बल्लेबाजी के लिए मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार मिला। Delhi Capitals को अपने खराब प्रदर्शन के लिए खेद था, लेकिन Punjab Kings की टीम ने जश्न मनाया। दो शहरों के बीच की लड़ाई, एक जीत का सफर। IPL 2024 की शुरुआत हो चुकी थी और क्रिकेट प्रेमियों के बीच उत्साह की लहर दौड़ रही थी। पहला मैच खेला जा चुका था और अब सभी की निगाहें दूसरे मैच पर टिकी हुई थी, जिसमें Punjab Kings और Delhi Capitals आमने-सामने थी। दोनों टीमें नए सत्र में बेहतर प्रदर्शन करना चाहती थीं। Punjab Kings प्रबंधन और खिलाड़ियों के बीच काफी उत्साह था। टीम की गेंदबाजी श्रृंखला में अर्शदीप सिंह, राहुल चाहर और नाथन एलिस जैसे गेंदबाज शामिल थे। बल्लेबाजी में शिखर धवन की अनुभवी अगुवाई में लियम लिविंगस्टोन, बाबर आजम और जॉनी बेयरस्टो जैसे खिलाड़ी मौजूद थे। साथ ही सैम बिलिंग्स जैसे ऑलराउंडर्स भी टीम को मजबूती प्रदान कर रहे थे। Delhi Capitals दूसरी तरफ Delhi Capitals भी अपने प्रदर्शन को लेकर आश्वस्त थी। उनके पास दिग्गज खिलाड़ी ऋषभ पंत, डेविड वार्नर और एक्स फैक्टर मिचेल मार्श जैसे प्रतिभाशाली बल्लेबाज मौजूद थे। गेंदबाजी आक्रमण में अनरिच नॉर्टजे, कुलदीप यादव और चमकते सितारे मोहित शर्मा शामिल थे। मैच शुरू होने से पहले मैदान पर उत्साह और रोमांच की लहर दौड़ रही थी।
दोनों टीमें बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए बेताब थीं। टॉस हुआ और Punjab Kings ने जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। Delhi की पारी पारी की शुरुआत हुई और Delhi के ओपनर डेविड वार्नर और फिलिप सॉल्ट क्रीज पर उतरे। Punjab की गेंदबाजी शुरू से ही गेंद पर अंकुश बनाए हुए थी। अर्शदीप सिंह और नाथन एलिस ने अपना जौहर दिखाया। तीस रन पर वार्नर आउट हो गए, लेकिन मिचेल मार्श ने जोरदार अंदाज में खेलना शुरू कर दिया। सॉल्ट भी अच्छा खेल रहे थे। मध्य क्रम के बल्लेबाजों ने अभी तक कोई खास प्रभाव नहीं छोड़ा था जब मार्श और सॉल्ट क्रीज पर मौजूद थे। लेकिन यह स्थिति जल्द ही बदल गई। अर्शदीप ने जबरदस्त गेंदबाजी की और मार्श को आउट कर दिया। सॉल्ट भी जल्द ही पवेलियन लौट गए। स्कोर 110 बटा पाँच था। Delhi की पारी लड़खड़ा रही थी, लेकिन रोवमैन पावेल और अक्षर पटेल ने नाबाद पारियां खेली। दोनों ने पारी के अंत में शिखर धावा बोला। 20 ओवरों में Delhi ने सात विकेट पर एक सौ पैंसठ रन बनाए। पावेल ने 33 गेंदों में उनतालीस रन बनाए, जबकि अक्षर ने 22 गेंदों में नाबाद इकतीस रन बनाए। अर्शदीप सिंह ने चार ओवर में 27 रन देकर तीन विकेट लिए। अंतराविराम पर दोनों टीमों के लिए स्कोर एक सौ पैंसठ था, जो एक मध्यम स्कोर था। अब Punjab को अच्छी बल्लेबाजी की जरूरत थी। Punjab की पारी शुरू। शिखर धवन और बाबर आजम ने Punjab की पारी की शुरुआत की। दोनों अनुभवी बल्लेबाज थे और उनसे बहुत कुछ उम्मीद था। हालांकि Delhi के गेंदबाजों ने रोकथाम की अच्छी शुरुआत की। खासकर नॉर्टजे और मोहित शर्मा ने लगातार लाइन और लेंथ दबाव बनाए रखा। धवन के आउट होने के बाद लियम लिविंगस्टोन आए, लेकिन वह भी बहुत देर टिक नहीं पाए। स्कोर 50 रन के करीब था और Punjab चार विकेट पर बहत्तर रन पर आ गई थी। मैच से बाहर होने का खतरा बना हुआ था। यहाँ लिविंगस्टोन ने एक अहम साझेदारी की। उन्होंने सैम बिलिंग्स के साथ मिलकर Punjab को वापस मैच में लाने में अहम भूमिका निभाई। दोनों ने तेजी से रन बटोरना शुरू किया। लिविंगस्टोन ने केवल 48 गेंदों में बहत्तर रनों की तूफानी पारी खेली, जिसमें तीन चौके और छह छक्के शामिल थे। IPL 2024 की शुरुआत हो चुकी थी और क्रिकेट प्रेमियों के बीच उत्साह की लहर दौड़ रही थी। पहला मैच खेला जा चुका था और अब सभी की निगाहें दूसरे मैच पर टिकी हुई थी, जिसमें Punjab Kings और Delhi Capitals आमने-सामने थी।
दोनों टीमें नए सत्र में बेहतर प्रदर्शन करना चाहती थीं। Punjab Kings प्रबंधन और खिलाड़ियों के बीच काफी उत्साह था। टीम की गेंदबाजी श्रृंखला में अर्शदीप सिंह, राहुल चाहर और नाथन एलिस जैसे गेंदबाज शामिल थे। बल्लेबाजी में शिखर धवन की अनुभवी अगुवाई में लिएम लिविंगस्टोन, बाबर आजम और जॉनी बेयरस्टो जैसे खिलाड़ी मौजूद थे। साथ ही सैम बिलिंग्स जैसे ऑलराउंडर्स भी टीम को मजबूती प्रदान कर रहे थे। Delhi Capitals दूसरी तरफ Delhi Capitals भी अपने प्रदर्शन को लेकर आश्वस्त थी। उनके पास दिग्गज खिलाड़ी ऋषभ पंत, डेविड वार्नर और एक्स फैक्टर मिचेल मार्श जैसे प्रतिभाशाली बल्लेबाज मौजूद थे। गेंदबाजी आक्रमण में अनरिच नॉर्टजे, कुलदीप यादव और चमकते सितारे मोहित शर्मा शामिल थे। मैच शुरू होने से पहले मैदान पर उत्साह और रोमांच की लहर दौड़ रही थी। दोनों टीमें बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए बेताब थीं। टॉस हुआ और Punjab Kings ने जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। Delhi की पारी पारी की शुरुआत हुई और Delhi के ओपनर डेविड वार्नर और फिलिप सॉल्ट क्रीज पर उतरे। Punjab की गेंदबाजी शुरू से ही गेंद पर अंकुश बनाए हुए थी। अर्शदीप सिंह और नाथन एलिस ने अपना जौहर दिखाया। तीस रन पर वार्नर आउट हो गए, लेकिन मिचेल मार्श ने जोरदार अंदाज में खेलना शुरू कर दिया। सॉल्ट भी अच्छा खेल रहे थे। मध्य क्रम के बल्लेबाजों ने अभी तक कोई खास प्रभाव नहीं छोड़ा था जब मार्श और सॉल्ट क्रीज पर मौजूद थे। लेकिन यह स्थिति जल्द ही बदल गई। अर्शदीप ने जबरदस्त गेंदबाजी की और मार्श को आउट कर दिया। सॉल्ट भी जल्द ही पवेलियन लौट गए। स्कोर 110 बटा पाँच था। Delhi की पारी लड़खड़ा रही थी, लेकिन रोवमैन पावेल और अक्षर पटेल ने नाबाद पारियां खेली। दोनों ने पारी के अंत में शिखर धावा बोला। 20 ओवरों में Delhi ने सात विकेट पर एक सौ पैंसठ रन बनाए। पावेल ने 33 गेंदों में उनतालीस रन बनाए, जबकि अक्षर ने 22 गेंदों में नाबाद इकतीस रन बनाए। अर्शदीप सिंह ने चार ओवर में 27 रन देकर तीन विकेट लिए। अंतराविराम पर दोनों टीमों के लिए स्कोर एक सौ पैंसठ था, जो एक मध्यम स्कोर था। अब Punjab को अच्छी बल्लेबाजी की जरूरत थी। Punjab की पारी शुरू।
शिखर धवन और बाबर आजम ने Punjab की पारी की शुरुआत की। दोनों अनुभवी बल्लेबाज थे और उनसे बहुत कुछ उम्मीद था। हालांकि Delhi के गेंदबाजों ने रोकथाम की अच्छी शुरुआत की। खासकर नॉर्टजे और मोहित शर्मा ने लगातार लाइन और लेंथ दबाव बनाए रखा। धवन के आउट होने के बाद लियम लिविंगस्टोन आए, लेकिन वह भी बहुत देर टिक नहीं पाए। स्कोर 50 रन के करीब था और Punjab चार विकेट पर बहत्तर रन पर आ गई थी। मैच से बाहर होने का खतरा बना हुआ था। यहाँ लिविंगस्टोन ने एक अहम साझेदारी की। उन्होंने सैम बिलिंग्स के साथ मिलकर Punjab को वापस मैच में लाने में अहम भूमिका निभाई। दोनों ने तेजी से रन बटोरना शुरू किया। लिविंगस्टोन ने केवल 48 गेंदों में बहत्तर रनों की तूफानी पारी खेली, जिसमें तीन चौके और छह छक्के शामिल थे।